उन्रापुर से खबर शराप के छेके पर यूवकों ने उत्पात मचाए है तलबार लेकर शराप छेका संचौलक को धमका दिया और मुकिमंति अशोग गैलोत ने ये साफ किया है देखे आठ बजे बाद शराप की बिक्री पर जिस तरह से प्रतिबंध है और अब देखिए पहली बाद तो उत्पात मचाया और फिर ये जो खेल पूरा सामने आया है और चलिए हमारे साथ सयोगी रवी शर्मा है इनके बारे में पुलिस जांच परताल कर रही है पुलिस को सूचना भी दी गई है इस बारे में और दर्सलिए पूरा जो मामला है ये भुवाना ना में बुवाना जो इलाका है वहां पर इस्तित शराब ठेके का है सबसे बड़ी बात तब कि आठ बजे बाद भी वहां तो यह अपने आपने गंभीर मसला था और दूसरी बड़ी बात ये भी है कि जिस तरीके से जो बदमाश है जब शराब लेने आए और किसी बात पर उनकी जो है शराब बेचने वाले से कोई बात पर विवाद हुआ उसके बाद उन्होंने तलवार लेकर उसको दंगाया और और उसी जगांसे जिस जगा शराब की विक्री की जा रही थी चोरी चूपे उसी जगांसे पर उन्होंने तलवार अंदर तक डाल रीए और उससे दंगाया तो यह दोनोणही बहर्त गंभीर है पहला गंभीर's अकि कि कि सथीके से बदमाशों ने शराब शराब के ठेके प तो दोनों ही मसले बेहत गंबीर है आपकारी विवाग को पुलिस विवाग को इस वारे में संग्यान लेना चाहिए और जो भी आरोपी है उनके खिलाब कड़ी कारवाई भी होनी चाहिए ताकि भविश्य में ना इस तरह की संगीन बाहरदाते हों जिनमें बदमाशों को इस अब किन धाराओं के तहट जब ये CCTV फुटेज क्योंकि हम भी दिखा रहे हैं लगातर फर्स्ट इंडिया पर अब जब ये मामला संग्यान में जाएगा इसके बाद किन धाराओं के तहट इन यूगों पर कारवाई की जा सकती है क्योंकि एक नहीं बलकि दो-दो नियम जि जाहिर सी बात है आम सेक्ट में इनके खिलाब मुकदमा बनता है शराब की दुकान पर जाकर डराना धंकाना लूट की नियत से जाना ये तमाम जो मुकदमे है ये इन पर बनते हैं दूसरी तरफ जो शराब विक्रेता है जो ठेका संचालक है उस पर भी गैरकानूनी तरीक कि नियत निर्धारित जो समय सीमा है आठ वजे की उसके बाद शराब बेचने का चोरी छुपे शराब बेचने का जो मामला है वो एक्साइज डिपार्टमेंट इस वात को देखेगा कि क्या ये जो शराब ठेकेदार है इसके खिलाब भी कडी कारवाई अमल में लाई जाए ताकि इस तरीके से जो शराब का अवैद बेचान जो है वो ना हो सके चले रवी बहुत शुक्री आपका मैसेज उड़ने के लिए पूरी बातचीत के लिए